Hello everyone, a very good evening to all of you and welcome to physical shine pefi classes. Friends, SWARNIM GUJRAT SPORTS UNIVERSITY Dahisar जो कि बड़ोदरा डिस्ट्रिक्ट में है, गुजरात में है, वहाँ पर assistant professor, associate professor and professors की वैकेंसीज आई हुई फिजिकल एजुकेशन सब्जेक्ट में। यदि आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर से ज़रूर अप्लाई कीजिए, because vacancy जो है बहुत ज़्यादा है। ठीक है, एटलीस्ट मैं इतना तो दावा कर सकता हूँ कि जितना भी U P H E S C में आपने अप्लाई किया होगा, UP higher education service commission का जो 51 एडवर्टाइजमेंट था उसमें टोटल वैकेंसी जो थी केवल 11 थी, तो उससे तो ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिलेगी। ठीक है, और उसके पहले मैं आप एक चीज़, इस वैकेंसी के पहले एक चीज़ मैं बता दूँ कि बहुत सारे लोग जो है कमेंट्स कर रहे हैं कि वो है फेक न्यूज़ है, क्योंकि pgt का आंसर की अभी जारी नहीं हुआ, लास्ट डेट ओवर हो गया है, तो उनके बारे में थोड़ा सा मैं क्लैरिफिकेशन यहाँ पर देना चाहूँगा। फ्रेंड्स, इस चैनल पे आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन जो है फेक नहीं मिलेगा। ठीक है, इस चैनल का ये मतलब ये मोटो नहीं है कि फेक न्यूज़ देकर व्यूज़ बटोरे जाएँ, नंबर वन चीज़। नंबर टू चीज़, उसके लिए मेरे पास ऑथेंटिसिटी है, आप चाहे तो वेरीफाई कर सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो कि जो आपकी आंसर की आई हुई थी फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो, ये जो आंसर की आई हुई थी यहाँ पर आप देख सकते हो, पहले pgt के लिए नहीं निकला था। ठीक है, ये पहली बार आया हुआ था, लगभग 1800 आवर्स के बीच में यह जो आंसर की जो है एक्टिवेट हुआ था। यहाँ पर आप लॉगिन डिटेल्स, आप बहुत सारे लोग हमारे जो फ्रेंड्स हैं उन्होंने डाउनलोड भी किया है pgt का। हालांकि मैंने pgt अप्लाई नहीं किया था, लेकिन pgt का जो सब्जेक्ट से जितने भी लोग, लोगों ने मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं उन्होंने इसको डाउनलोड भी किया हुआ है, आंसर की डाउनलोड हो गई है। ठीक है, तो हो सकता है कुछ कारणवश जो है, इसका मेन कारण ये है कि जो डीएक्टिवेट कर दिया इन्होंने इस लिंक को, इसलिए क्योंकि tgt के सारे जितने भी एग्ज़ाम थे, सारे सब्जेक्ट्स के सभी का जो है लिंक यहाँ पर एक्टिवेटेड था, जबकि ऑलरेडी इनका डेट जो है ओवर हो गया था। ठीक है, इसलिए हुआ था यह एक्टिवेट tgt के लिए, क्योंकि मैथ के जो दो सेंटर के जो री एग्ज़ाम हुए थे उनको फिर से जो एग्ज़ाम हुआ था उनके लिए ये आंसर की जारी हुई थी, इसलिए यहाँ पर tgt भी लिखा था और tgt के नाम पर सारे क्वेश्चन पेपर फिर से आ गए थे, सारे आंसर की फिर से आ गए थे। ठीक है, तो इस चीज़ के लिए आप निश्चिंत रहिए। यहाँ पर आप देख सकते हो, देखिए ये मैंने स्क्रीनशॉट इसीलिए ले रखा था कि मुझे पता था कि हो सकता है यह जो है डीएक्टिवेट हो जाएगा लिंक, तो आप लोग आ, मेरा सर खा जाएंगे और बहुत सारे जो कमेंट्स हैं सरकास्टिक कमेंट्स भी लिखेंगे कि ये फेक न्यूज़ है, क्यों ऐसे न्यूज़ देते हो। तो उनके लिए मेरे पास एक जो ऑथेंटिसिटी के लिए यहाँ पर देख सकते हो मैंने इसको स्क्रीनशॉट लिया हुआ था, तो आप देख सकते हो यहाँ पर कितने बजे लिया हूँ और क्या तारीख है, 3 मार्च है 1813। ठीक है, तो यह स्क्रीनशॉट देख सकते हो आप लोग, यहाँ पर लिया हुआ हूँ। तो यह चैनल जो है फ्रेंड्स कोई फेक चैनल नहीं है, कोई फेक न्यूज़ जो है प्रसारित प्रचारित नहीं करता है, तो आप लोग इससे निश्चिंत रहिए। देखिए अगर अगर बात कर लें इसके कुछ आप लोगों के कमेंट्स के, तो आप कमेंट्स देख सकते हो।
यहाँ पर लिखा है रिजल्ट कब तक आएगा सर? देखिए रिजल्ट जो है आने वाला है टेंथ मार्च के बाद, कभी भी आ सकता है आपका रिजल्ट। सबसे पहले पीआरटी म्यूजिक का आएगा, असिस्टेंट कमिश्नर का जो हुआ था डिप्टी कमिश्नर का, उनका रिजल्ट आ जाएगा, और फिर आप लोगों का रिजल्ट जो है tgt का टेंथ मार्च तक आ जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हो लिखा है इन्होंने कि सर एक की भी कहीं नहीं शो हो रही है, थोड़ा सा पेशेंस रखिए हो जाएगा, ठीक है। अर्थ अपने एक्सिस पर कितने झुकी हुई है, ये वाला क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? देखिए अर्थ अपने एक्सिस पे जो झुका हुआ है वो तो सही है, 23 एंड हाफ डिग्री जो है अपने एक्सिस की तरफ झुका हुआ है, ठीक है, यह तो आंसर सही है। लेकिन क्वेश्चन पूछा था कि ऑर्बिटल प्लेन पे पूछा था, प्लेन पे कितना झुकी हुई है, तो प्लेन जो होगा आपका ये है प्लेन, तो इससे अगर बात कर लें तो साढ़े छाछठ डिग्री जो है ये जो है झुका हुआ था, ठीक है। तो यह जो क्वेश्चन का आंसर सही था। देखिए आप मिथिलेश सिंह आपने लिखा है फेक न्यूज़ क्यों दे रहे हो, ऐसा फेक न्यूज़ नहीं था। अगर आप फिर अगर मेरे वीडियोस को देखेंगे तो आपको सही में पता चलेगा कि कितना यह रियल न्यूज़ था, ठीक है। यस, यह जो है अभी लास्ट डेट इज़ ओवर दिखा रहा है, वो tgt के कारण दिखा रहा है, क्योंकि tgt के सारे सब्जेक्ट्स का जो है एक्सेप्ट मैथमेटिक्स का जो आंसर की जो है जारी नहीं हुआ था, उसके चक्कर में यहाँ पर tgt के चक्कर में जो है सारे जो है अपडेट कर दिए थे, इसलिए डीएक्टिवेट कुछ समय के लिए हुआ है और हो सकता है उन्होंने रेक्टिफाई करना और रात तक हो सकता है आ जाएगा। तो जैसे ही आएगा, हो सकता है रात तक नहीं तो सुबह तक तो हंड्रेड परसेंट आने वाला है आप लोगों का pgt का आंसर की। और जैसे ही आएगा मैं अपने चैनल के माध्यम से फिर एक छोटा सा वीडियो बनाकर आप लोगों को बता दूंगा, तो चैनल पे बने रहिए, ठीक है, कोई फेक न्यूज़ नहीं है। एक क्वेश्चन ये भी था इनका कि सर क्लॉक में भी आप चेक कर सकते हो कि नॉर्थ वेस्ट का आ रहा है। देखिए फ्रेंड्स, जो क्वेश्चन था ना, क्वेश्चन यह था कि एक घड़ी है, एक घड़ी में सवा दस बजे हुए हैं, ठीक है, ये सवा दस बजे हुए हैं, तो ये था बारह था और यहाँ पर छः था, यहाँ पर तीन बजता है, यहाँ पर नाइन ओ क्लॉक बजता, सवा दस बजा रहा था तो मतलब समवेयर ऐसे होगा क्लॉक। अभी यहाँ पर क्या दे रहा है कि जो मिनट क्लॉक है, मिनट हैंड क्लॉक है, यानी कि ये जो है, यह जो है इसको साउथ मान लिया है, तो ठीक है, साउथ इधर है तो इसका अपोजिट जस्ट होगा, ये नॉर्थ हो जाएगा, नॉर्थ होगा। यदि आप ईस्ट फेस करते हो तो जो नॉर्थ डायरेक्शन होता है वो हमेशा आपके लेफ्ट में होता है, तो it means जो है ई जो है यानी ट्वेल्व ओ क्लॉक जो है आपका ईस्ट हो जाएगा, ठीक है, और ये हो जाएगा वेस्ट हो जाएगा। फिर क्वेश्चन क्या पूछा है कि आपका जो, आ, जो आवर हैंड है यानी कि जो घंटे की जो सुई है वो किस डायरेक्शन में होगा, तो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में होगा। तो आंसर वो सही था फ्रेंड्स, ठीक है, राय साहब वो क्वेश्चन का आंसर सही था, हालांकि मेरा भी गलत हो गया था, बट जल्दबाजी में गल, गलत हो जाता है।
रिस्पॉन्स की भी आप आ गई है pgt क्या? हाँ ये तो आ गई थी। देखिए इन्होंने शायद शिवांगी गुप्ता जी ने इन्होंने शायद डाउनलोड भी कर लिया, आप इनसे मांग भी सकते हैं और इनसे पूछ भी सकते हैं कि क्या हुआ था। pgt की आंसर की तो एरर आ रही है, हाँ आ रही है एरर, पहले एरर नहीं, पहले एरर था, अब तो लास्ट डेट ओवर दिखा रहा है, ठीक है। तो आप पेशेंस रखिए, हो सकता है रात तक एक्टिवेट हो जाएगा। हाँ देखिए इन्होंने क्वेश्चन पूछा था कि कौन सा क्वेश्चन पे हम लोग वो कर सकते हैं, तो एक क्वेश्चन था जिस पे आप चैलेंज कर किए हुए होंगे, हो सकता है कुछ लोग जो है एक दो नंबर से, अगर दो नंबर से पीछे हो रहे हैं तो उनको चैलेंज करना चाहिए था कि एक क्वेश्चन था जिम्नास्टिक वाला था और एक हैंडबॉल वाला क्वेश्चन था, उसके ऊपर आप लोग अगर किए होंगे चैलेंज तो उस पर नंबर जो है सबको मिलेगा, ठीक है। तो जितने भी लोग हैं, अगर एक भी लोग किए होंगे तो उस क्वेश्चन के ऊपर सभी को नंबर मिलेगा, दो नंबर समझ लीजिए बढ़ेगा, ठीक है। यदि नहीं भी किए हैं आप लोग चैलेंज तो अब जो लिंक एक्टिवेट होगी यदि आता है तो उस क्वेश्चन के ऊपर आप लोग ज़रूर चैलेंज कीजिएगा। यदि आप कट ऑफ के अंदर अन, आ, मतलब अंडर नहीं आते हैं, अगर एक दो नंबर से आप पीछे आगे पीछे हो रहे हैं, अगर डाउटफुल है तो आप एक हज़ार रुपये देकर आप अगर सही हैं, यदि सही ही है वो दो क्वेश्चन तो सही ही है, हंड्रेड परसेंट आपका रिफंड भी हो जाएगा, ठीक है। तो उन दो क्वेश्चन पे आप चैलेंज कर सकते हो। सर पीआरटी का कब तक आएगा? देखिए पीआरटी का देखिए आपका जो शालिनी मैम जो आंसर की आएगी वो एट्थ तक हंड्रेड परसेंट, एट्थ नहीं तो टेंथ तक जो है आंसर की आपको देखने को मिलेगा। जैसे ही pgt का लिंक डीएक्टिवेट होगा, यानी कि हटाया जाएगा, लास्ट डेट ओवर होगा, वैसे ही पीआरटी का जो है एक बार आंसर की जो है मिल जाएगा लिंक आपको। चैनल पर बने रहिए। यदि वीडियो पसंद आता है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। अब चलते हैं फ्रेंड्स, देखिए जो असिस्टेंट प्रोफेसर और प्रोफेसर जो एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी आई हुई है, आप देख सकते हो डिपार्टमेंट ऑफ फिजिकल एजुकेशन में टोटल वैकेंसी जो है असिस्टेंट प्रोफेसर की सिक्स है। और कैटेगरी वाइज अगर बात कर लें तो जनरल के लिए दो वैकेंसी है और एससी कैटेगरी के लिए वन वैकेंसी, एसटी के लिए one vacancy, SC BC के लिए वन वैकेंसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए वन वैकेंसी। और बात कर लें यदि पे एंड बॉक्स की तो पे बैंड जो है ग्रुप ए सर्विसेज में आता है fifteen thousand six hundred rupees से लेकर thirty nine thousand one hundred जो ग्रुप ए की सैलरी होती है और इनका ग्रेड पे जो है six thousand rupees grade pay है। अगर एसोसिएट प्रोफेसर की बात करें टोटल वैकेंसी थ्री है, यहाँ पर आप ग्रेड पे देख सकते हो नाइन थाउजेंड है और प्रोफेसर की टेन थाउजेंड रुपीज़ है। तो देख सकते हो आप लोग काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, यदि आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर से ज़रूर अप्लाई कीजिए। एक तरीके से नहीं होगा तो एक तरीके से अनुभव तो ज़रूर मिलेगा। मैं तो यही जान के यूपीएचईसी जो दिया था असिस्टेंट प्रोफेसर का जो आयोग इलाहाबाद में मेरा इंटरव्यू हुआ था, फाइनल तो मेरा हुआ नहीं, बट मुझे एक अनुभव मिला कि क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कैसे क्वेश्चन के क्या आंसर होते हैं, कैसे फ्रेम किए जाते हैं और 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 तो और जो जो इंटरव्यूअर होते हैं उनके विचारों से भी अवगत होना पड़ता है कि उनके क्या मन में चल रहा है, कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए वहाँ पर सिलेक्शन तो नहीं हुआ, लेकिन अनुभव तो ज़रूर मिला। तो देख सकते हो department of advance training and coaching के लिए भी जिनका एन है वो भी भर सकते हैं। यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए दो वैकेंसी है, जनरल कैटेगरी के लिए वन वैकेंसी है, एस सी के लिए वन वैकेंसी है। सेम पे एंड पर्क्स रहेगा जो असिस्टेंट प्रोफेसर जो सब्जेक्ट का है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो इस तरीके से डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स साइंस का भी निकला हुआ है, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है फ्रेंड्स। यहाँ पर तीन है टोटल पोस्ट है और सेम हर एक चीज़ है। यदि आपको इस पे रिगार्डिंग और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप इस साइट पर जाकर H T T P S double slash S G S U dot Gujarat dot G O V dot in पर आप रजिस्टर करके सारे नोटिफिकेशन जो है डाउनलोड कर सकते हैं। और तो और आप अप्लाई कीजिए ज़रूर, बिकॉज एक अच्छा प्लेटफॉर्म है। अगर आप कुछ नहीं कर रहे हैं तो इस चीज़ को ज़रूर अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपको कुछ न कुछ एक्सपीरियंस यहाँ पर ज़रूर गेन होगा, ठीक है। और रही बात आप लोगों की रिजल्ट की, देखिए कट ऑफ तो मैंने बना दिया था। अगर आपने कट ऑफ का वीडियो नहीं देखा है, अगर आप उस रेंज में आते हैं, जैसे जनरल की मैंने बताया था one hundred three plus minus two बताया था जनरल का कैटेगरी का, ज़्यादा मैंने रेंज नहीं रखा है कि आप जो है 90 से लेके 100 डाल दूं, इसमें तो बहुत सारे लोग आ ही जाएंगे, हज़ार लोग तो आ ही जाएंगे, तो इसमें तो ये हज़ार लोगों के लिए नहीं है। जो एक्चुअल जो कट ऑफ होती है वो plus minus one and two होता है। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने जो बनाया है जनरल कैटेगरी का 103 प्लस माइनस टू यही रहने वाली है। यदि आप इस कैटेगरी में अगर आपका इतने मार्क्स हैं तो आप अभी से डेमो क्लासेस की थोड़ी प्रैक्टिस कर लीजिए और प्री ऑक्यूपाइड माइंड से जो भी क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो भी मेरे चैनल पे डाल दिया है, वीडियो को आप एक बार रेफर कर लीजिए, देख लीजिए, सुन लीजिए और इससे आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो और बाकी जो कैटेगरी है फ्रेंड्स, वीडियो बना दिया हूँ, आप देख सकते हो। अगर रियल में आपको लगता है चैनल आपके लिए फ्रूटफुल है तो प्लीज़ लाइक की बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा और अपने मित्रों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। So thanks for watching friends, have a nice day.